नमस्कार दोस्तों जीकेर अप्तार चैनल पर आपका स्वागत है दोस्तों हर्याना पुलिस के अंदर महिला पुरू सिपाई व सब इस्पेक्टर बरती एलम आईटियों की जानकारी मिलेगी पुरू सिपाई का भी रिजल्ट रिवाईज होगा या नहीं इसके बारे में भी आपको बताएंगे वीडियो के साथ अंतक बने रहें सबसे पहले बात करते हैं हर्याना पुलिस पुरू सब इस्पेक्टर के दस उमिद्वारों की जोइनिंग रोकी गई है इन सभी जोइनिंग रोके गए कंडिडेट को छोड़ कर बाकी जिन कंडिडेट की सभी कुछ ठ अतर लिखा है और आईटी आई के कुछ पदों के परिणाम में होगी देरी ये भी बताया गया है कि आईटी आई के कुछ परिणाम हैं जिनके अंदर देरी हो सकती है लेकिन एलम का जो रिजल्ट है वो जल्द ही जारी किया जाएगा पुरू सिपाई पद का परिणाम गो गोसित हो सकते हैं तो वपाल सिंग खद्री ने बताया है कि स्टाप नर्स स्वास्ते विवा के अन्य पदों लेव टेकनिशन सायक और अन्य पदों के प्रणाम है वो गोसित हो सकते हैं इस दूसरी खबर के नुसार हरियाना करमचारी चैनायो करेगा मैला पुलीस सिपाई औ और कलरक के पदों के परिणाम में बदलाओ कलरक पद के लिए दालत ने तीन परसनों के उत्तर हैं वो गल्त माने हैं इसलिए इसका रिजल्ट है वो बदला जाएगा कलरक पद के लिए एक सिप्ट में तीन परसनों के उत्तर हैं वो गल्त मिले थे अब बात करते हैं मैला स तेन सुची से बाहर हो सकते हैं नए परसेंटाइल का जो तरीका है वो उसके मुखे बिंदू इस परकार है कि यह हर सिप्ट में हुई प्रिक्षिया के नुस्यार तै होता है नए कि सभी सिप्टों की स्यूक्ट परसेंटाइल तरीके से होता है इसका असर अब जहां मैला पुरूश सिपाई है उनके अंदर जो साथ गुनाव कंडिडेट बुलाए गए हैं उस पर किरिया पर इसका कोई एसर नहीं रहेगा जो फिजिकल के लिए बुलाए गए थे उस पर किरिया में किसी परकार का कोई बदलाव नहीं होगा एसा भी सपरस्ट किया गया है तो द